तो इसलिए आप जल्दी से मुझे बताईए कि भारत में मुसल्मानों के बारे में और क्रिश्चन्स के बारे में क्या क्या आम धारना है? सामान्य सामाजिक सोच क्या है? मास खाते हैं, तो मास खाने से क्या हो गया? गाए का माता मानते हैं तो मुसल्मान गाए को खाता है तो इसलिए हिंदु को तकलीफ होती है इसलिए वो मुसल्मान को मारता है नमबर एक, धर्म परिवर्तन कराते हैं, मतलब वो, कौन, धर्म परिवर्तन का भी एक जर सुन लिए, दो प्रकार के कहते हैं, एक तो भई वो इसाई मिशनरी, वो घूमते रहते हैं, बाइबल लेके, कोई भी दिखा, तो उसको क्रिश्चन बना देते हैं, एक, और दूसरा एक धर्म परिवर्तन इतिहास में कहा जाता है, इतिहास में कहा जाता है, कि भई, मुसल्मान राजाओं ने धर्म परिवर्तन करवाया, ऐसा बोलते हैं, इसलाम भी धर्म परिवर्तन किस टे कराया, लोगों की मानिता का है, मुसल्मान राजाओं ने, और अंग से भी मुसल मुसलमान्राजा वेरी बैड गोडे बैठके आएंहे उनकेatyक हाथ में तलवार थी एक ऐत में कुरान थी a now you HA y twisted खैब अले कालेज में फिर से गया था गैसे और मोलते है इसी मैंने korenta आ जैसे मैं ने बोला कुछ students काईव मुसल्मान राजा कि एक हाथ में तल्वार है, एक हाथ में कुरान है, तो घोडा कौन चलाएगा? यह तो बजय पता नहीं. जो खैर, यह लिया मुसल्मान राजाओं ने इसलाम फैलाया, कृिश्टियन मिश्णरी इसाई धर्म फैलाते हैं. मुसल्मान नौजवानों को मोटरसाइकल लेके देते, मुबाइल लेके देते, ऐसा लोग बोलते, उसे मैं एक और एड कर देता हूँ, शायद डियोडरेंट भी लेके देते, और फिर जाते हिंदू लड़किया उनके तरफ आकरशित हो जाती है, और वो इसलिए मुसल्मान बन जाती, तो लव जिहाद, ठीक है, इसको लव जिहाद को भी अपन देखेंगे, और एक और जिहाद है, हाँ, जी, वाइलेंट होते हैं, ठीक है, मैं पहले जिहाद को कम्प्लीट कर देता हूँ, जिहाद से एक और चीज भी जुड़ी हुई है, जो आतंकवाद को जिहा पिर सानिया ने कहा कि बोलो ये क्या का वाइलिंट होतें हैं वाइलिंट मतले बाता नहीं क्योंकि कल मैंने भी मतन खाया था तो आपको केर देना पड़ेगा पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, ये खतरनाक टॉपिक, आप लू लाया, कैसे बढ़ाते हैं, ये मीट का फॉर्मूला केवल मुसानवानों पे लगाते हैं, इसाइयों पे नहीं लगाते हैं, तो इसाइयों के शायद पेट में कुछ न्यूटरलाइजिंग सिस्टिम है, ये ब बच्चों के पहले बीवियां, कित्ती शादियां, चार, चलिए अब हाल्ट, हाल्ट, एक ऐसी मीटिंग में गया, मैं थोड़े आपको किसे बता रहा हूँ, सची किसे हैं, अनफर्चुनेटली, तो गया, मैं लोगों से पूछ रहा था, लोग जवाब दे नहीं रहे थे, तो मैंने लोगों को छेड़ खानी किया, मैंने का बताईए, ये मुसल्मानों के परिवार कैसे होतें, जैसी मैंने सवाल किया, तो एक दोस्त बैठे थे, उनके तिलक लगा हुआ था, पैसान लिया आपने, तिलक पर आइडेंटिटी, तिलक लगा हुआ था, वो बहुत द हम ये हिंदूों के मेजारिटी के देश में, हम हिंदूों का कितना बुरा हाल है, हम लोग कितने असहाय है, मैंने का क्या हो गया है, ऐसा क्या असहाय है, तो ले देखो ना, हम बेचारे हिंदू, केवल एक ही बीवी, केवल दो ही बच्चे, वो मुसल्मानों का देखो, क्य मजा ही मजा है, चार-चार भीविया, बीज-बीज बच्चे, मैंने हाथ जोड़ दिये। तो पहले हम शुरुआत करते हैं मंदिर तोड़ने से, तो आपको पता होगा, अभी-अभी दिल्ली में एक रोड का नाम बदला गया था, कौन से रोड़ था? अकमार का तो अभी बदलने वाले हैं, आपने पहले से बदल, औरंग जेव रोड, ठीक है, और औरंग जेव का रोड का नाम बदलने के पहले, उन्होंने कहा, औरंग जेव वेरी बैड, बाकी चीज़े उस था थी, धर्मांतरन भी उसने करा है, पर उसने हमारे मंदिरों को तोड़ा, अब मैं बड़ा कंफ्यूज हो गया, मैं फिर, क्योंकि आपको पता होगा, मैं हिस्टॉरियन तो हूँ नहीं, तो मैं फिर हिस्ट्री पढ़ने लग गया, कि औरंग जेव ने कौन से मंदिर तोड़े, पर वो पढ़ते समय मेरे दिमाग में चार चीज़े पता तोर पे, पहले पता चला कि औरंग जेव ने काशी में भगवान विश्वनात के मंदिर को तोड़ा था, पर साथ में एक और बात पता चली, वो बात पता चली, गौहाटी असाम के पास कामाख्या देवी का मंदिर है, उस मंदिर को से दान दिये, उज्जेन में महाकाल का म मंदिर है, उसको भी दान दिये, तो मैं कौनसी बात को लेकर चलूँ, मंदिर तोड़ने वाली के मंदिर को दान देने वाली, दोनों बाते हैं, नमबर एक, तीसरा मुझे बड़े आश्यर की बात चली, पता चली, कि औरंग जेव ने मस्जिदों को तो दान दिया ही था, पर उसने मस्जिदे तोड़ी भी सही, कम से कम एक मस्जिद मुझे पता चली, जो उसने तोड़ी थी, और ये मस्जिद कौन सी थी, पहले उसके मस्जिद तोड़ने की बात सही, अपन अपनी बात को शुरुआत करते हैं, एक बर क्या हुआ, गोल कुंडा के नवाब ने, ताना शाह ने औरंगजेब को तीन साल तक लगान नहीं दिया, औरंगजेब कौन है, महराजा, ताना शाह कौन है, राजा, ठीक है, तो ताना शाह ने तीन साल तक लगान नहीं दिया, ये लगान यानिक है, टेक्स, ये बात आपको पहले से पता थी, ये आमीर खान की फिल देने वाला कौन होता है किसान किसको टेक्स देता है जमीदार को जमीदार किसको टेक्स देता है राजा को राजा किसको देता है महाराजा को औरंगजेब कोन है महाराजा तानाशा कोन है राजा तो औरंगजेब ने तानाशा को पूछा आपने तीन साल तक लगान नहीं दिय क्या प्रॉबलम है ताना शाह ने का हुजूर मेरे राज्य में अकाल ड्राउट र्राउट है जैसे हमारे मारा अठवाडा में चल रहा है मेरे प्रजा मेरी प्रजा मुझे लगान नहीं दे रही तो मैं आपको लगान कहां से दू और अंगजेब बड़ा चला और के नीचे छुपा के रखी है आगे की बात नहीं बताया तो चलेगा क्या करेगा औरंगजेब फोज को भेजेगा मस्जिद को तुड़वाएगा तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं हम केवल औरंगजेब के मंदिर तोड़ने की बात को पकड़ के चलते हैं औरंगजेब ने आपसे पूछना चाहता हूँ राजा लोग राज्य क्यों करते थे ? एबी और हमारे मन में क्या चल रहा है ? हमारे हिंदू राजा वेरी गुड यार तुम्हारे मुस्लिम राजा वेरी बैड एक सरल फर्मूला है पाकिस्तान में जौ़ाओ तो फर्मूले को इल्टा कर देंगे कहते हैं इतिहास का सामप्रदाई करण, कमिनलाइजेशन अफ हिस्ट्री और कमिनलाइजेशन अफ हिस्ट्री ये कब से चालू होती है, ये चालू होती है, अठ्रा सौ सत्तावन की लडाई के बाद, अठ्रा सौ सत्तावन आपको याद होगा सबको, अठ्रा सौ सत्तावन की लड़ाई पहली क्रांती उसकी चिंगारी किस ने लगाई थी मंगल पांडे उसका नित्रत तो किस ने किया था बादुर्शा जफर बादुर्शा जफर के साथी कौन थे तात्या साब नाना साब पेश्वा जासी की हिंदू मुसल्मान मिलके अंग्रेजों के खिलाफ लड़ और वहां से उन्होंने जो इतिहास लिखाया वो अलग-अलग रूप में पाकिस्तान में उसको एक रूप दिया गया यहां दूसरा रूप दिया गया मंदिर थोड़े और देख लेते हैं मंदिर का तोड़ना अब एक मैंने बताया आपको औरंग से एक और हिंदू राजा राजा हर्षदेव के काल का विर्बरन हमको एक किताब से मिलता है उसका नाम है राज तरंगिनी राज तरंगिनी के कवी का नाम है कल्हन कल्हन ने राज तरंगिनी लिखी और उसमें लिखते हैं कि राजा हर्षदेव ने अपने रज के दौरान एक नए ओधे पद का निर एक अच्छे ओहदे का निर्मान किया राजा हर्शिदेव ने और उस ओहदे का नाम था देवत्पतन नायक. अब किसकी हिंदी अच्छी है मैं देखना चाहता हूँ? इसको संदी विच्छेद करके तीन शब्द इसमें है. एक हाथ करके बताई गया है. देवत्पतन नायक. क वो अधिकारी जो देवताओं की मूर्तियों को उखाडे इसका अपॉइंटमेंट कौन कर रहा है? हिंदू राजा के मुसल्मान राजा? हिंदू राजा. आगे कहीं उसमें लिखा है. राजा उस अपने आफिसर को इंस्ट्रक्शन है. भाईया, वो ही मूर्तियां उखाड आपको मैं अपनी कैटेगरी में डाल दू क्या है? पक्थर की मूर्तियां आप में अपने जैसे लोगों के लिए है और सोने चांदी की मूर्तियां राजा के लिए है. तो ये जो राजा एक और एक और देख ले हम, एक और बड़ा लंबा एसे फ्रंट लाइन में आया था Temple Destructions in Ancient India. इसके लिखक का नाम है Richard Eaton. Richard Eaton लिखते हैं कि प्राचीन काल में भी मंदिरों को तोड़ा गया. तो मुझे थोड़ा सोच के जवाब दीजिए. प्राचीन काल में मंदिरों को तोड़ने के लिए मुसल्मान राजा थे क्या? Yes, No. क्यों नहीं थे? मुसल्मान राजा क्यों नहीं थे? इसलाम थाई नहीं? दुनिया में इसलाम नहीं आया था. इसलाम कौन से शताब जी में आया था? 7th century. 7th century के पहले इसलाम? नहीं था. मुसल्मान राजा नहीं थे. तो मंदिर किसने तोड़े? तो Richard Eaton बताते हैं जब दो हिंदू राजा आपस में लड़ते थे. हिंदू राजा आपस में लड़ते थे? यस नो? मुसल्मान राजा आपस में लड़ते थे? ऐसा तो नहीं था. एक हजार साल के पहले के समाज में मैं एक हिंदू राजा हूँ. कल्पना करने में क्या जाता है? मैं एक हिंदू राजा हूँ. वो एक संपत्ति के बीच में धर्म कभी नहीं आता हिंदू राजा हिंदू राजा से लड़ता था मुसल्मान राजा मुसल्मान राजा से लड़ता था खर तो जब दो हिंदू राजा आपस में लड़ते थे तो जीतने वाला हिंदू राजा हारने वाले हिंदू राजा के कुल देवता के मंदिर को तोड़ कर खुद का कुल देवता मंदिर वहां बनाता था Am I clear? अपने कुल देवताँं की कोई shortage है क्या है? काफी हैरेक अपना अपना है अर ये क्यों करता था वो? जीतने वाला राजा हारने वाले राजा का अपमान करता था राइट रॉंग औरंग जेब गोविन सिंग के बेटों को बोलता है कि तुम मुसल्मान बन जाओ तो कि औरंग जेब यह धर्म का प्रसार कर रहा है कि हारे वे राजा का अपमान कर रहा है पर जीतने वाला राजा हारने वाले राजा का अपमान करने के लिए उसके कुल देवता के मंदिर को तोड़ता था नबर एक नबर दो उसी के साथ वो प्रजा को संदेश देना चाहता था कि अब यहां का राजा मैं हूं